नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। RJD के प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव 20 सितंबर को होना है, जिसके लिए आज नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। राजद के वर्तमान प्रदेश अध्यक्ष Jagdanand Singh आज नामांकन कराने RJD दफ्तर पहुंचेंगे। हालांकि ये लगभग तय माना जा रहा है कि RJD के प्रदेश अध्यक्ष Jagdanand Singh ही होंगे। Lalu Yadav से उनकी खास बातचीत हुई है। क्या कुछ बातें निकलकर Jagdanand Singh को सामने आई है RJD के प्रदेश अध्यक्ष को लेकर, इस खबर में हम आपको बताते हैं। दरअसल RJD में पार्टी के नए पदाधिकारियों के लिए चुनाव कराए जा रहे हैं। इसके बाद पार्टी के नए प्रदेश अध्यक्ष और राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होना है, जिसके लिए नई दिल्ली में भव्य कार्यक्रम कराने की तैयारी है। इन सबके बीच लगभग ये तय हो गया है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष की कुर्सी अब भी लालू प्रसाद के पास ही रहेगी। वहीं अब जो खबरें सामने आई है उसके अनुसार पार्टी के bihar प्रदेश अध्यक्ष का नाम भी बिना चुनाव के ही फाइनल हो गया है और सारी औपचारिकताएं भी पूरी कर ली गई है। सिर्फ नाम की घोषणा की जाना शेष है। गौरतलब है कि राजद प्रदेश अध्यक्ष Jagdanand Singh को ही फिर से प्रदेश की कमान सौंपी जाएगी। जगदानंद अभी भी इस पद के लिए पार्टी सुप्रीमो लालू प्रसाद की पहली पसंद है, लिहाजा उनका प्रदेश अध्यक्ष बने रहने का रास्ता साफ हो गया है। वे सोमवार को प्रदेश अध्यक्ष फिर से बनने के लिए नामांकन कराएंगे। रविवार के दिन में ही Lalu Yadav ने उन्हें प्रदेश अध्यक्ष की कमान संभालने का निर्देश दिया। इसके बाद वे इस पद के लिए तैयार हो गए। बहरहाल Lalu Yadav के निर्देश के बाद उनको प्रदेश अध्यक्ष औपचारिक रूप से बनाने के लिए कागजी कार्रवाई चलती रहेगी। इसके पहले Jagdanand Singh प्रदेश अध्यक्ष का पद छोड़ने का मन बना चुके थे। उन्होंने अपनी शिक्षा से Lalu Yadav के अलावा उप मुख्यमंत्री tejashwiyadav को भी अवगत कराया था, पर इसके लिए लालू प्रसाद यादव तैयार नहीं हुए। लालू प्रसाद ने उन्हें स्पष्ट कह दिया कि उनका पार्टी हित में अध्यक्ष बने रहना अभी बहुत आवश्यक है, क्योंकि सत्ता में आने के बाद पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं को अनुशासित रहना और जरूरी हो गया है। 80 वर्षीय Jagdanand Singh ने कहा कि मेरा मन नहीं है, शरीर थक गया है। पहले 12-12 घंटे तक काम करते थे, लेकिन अब 6 घंटे ही कर पा रहे हैं। हर आदमी के रिटायर होने की एक उम्र होती है। वैसे ये राष्ट्रीय अध्यक्ष का काम है कि वो कार्यभार किसे देंगे। हमने कभी इसकी इच्छा प्रकट नहीं की। यही नहीं, वे किसी काम या जिम्मेवारी से भागते भी नहीं हैं। अपने राजनीतिक जीवन में उन्होंने लोहिया और कर्पूरी ठाकुर से यही सीखा है कि जनता के लिए दी हुई जिम्मेदारियों और ईमानदारी से उसे निभाओ। आपको बताते चले कि राजद के संगठनिक 2022-2025 चुनाव कार्यक्रम चल रहा है। 21 सितंबर को नए प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव होना है। इसके लिए सोमवार को नामांकन होगा। हालांकि रविवार को 4 सेट में नामांकन फॉर्म भरा गया, पर सोमवार को कौन नामांकन करेगा वो कॉलम खाली रखा गया। वहीं अध्यक्ष पद से संभावित उम्मीदवारों को प्रस्तावक बना दिया गया है। ऐसे में जगदानंद का ही अध्यक्ष बनना तय माना जा रहा है। हालांकि जगदानंद की अनिच्छा की खबर के बाद प्रदेश अध्यक्ष के लिए कोई दावेदार कई दावेदार रेस में थे। इनमें अब्दुल बारी सिद्दीकी, उदय नारायण चौधरी, श्याम रजक, भूदेव चौधरी के नाम की भी चर्चा थी। RJD के प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव होना है। हालांकि पहले Jagdanand Singh ने अपनी इच्छा जताई थी कि वो रिटायर होना चाहते हैं, उनका मन नहीं बल्कि उनका शरीर थक चुका है, जिस वजह से वो कम घंटे काम कर पा रहे हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने Jagdanand Singh को यह स्पष्ट कह दिया है कि पार्टी की उन्हें सख्त जरूरत है और अभी भी वो पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बने रहेंगे। Lalu Yadav ने यह निर्देश Jagdanand Singh को दिया, जिसके बाद उन्होंने इस पद के लिए दोबारा से हामी भर दी। आज नामांकन की प्रक्रिया हो, होनी है, जिसके बाद प्रदेश अध्यक्ष का ऐलान 21 सितंबर को कर दिया जाएगा। फिलहाल के लिए सब्जेक्ट में इतना ही। नमस्कार।